हे कैसे हो आप सभी। तो दोस्तों क्या आप जानते हैं 7वीं सदी से लेकर 13वीं सदी तक इंडोनेशिया और मलेशिया के महाद्वीपों पर Srivijaya राजवंश का शासन था। ये राजवंश इतना प्रसिद्ध था कि इसमें स्थित Palembang द्वीप को इस राज्य का स्वर्णिम द्वीप कहा जाता था। इस राजवंश की शुरुआत भी Palembang द्वीप से ही हुई थी, इसीलिए Palembang द्वीप इस साम्राज्य की राजधानी थी। लेकिन क्या आप जानते हैं 13वीं सदी में भारत के चोल राजाओं ने हिंद महासागर पर अपना वर्चस्व स्थापित करने के लिए Srivijaya राजवंश शासन पर हमला कर दिया और वहां के राजाओं को बंदी बनाकर उनका सोना लूट लिया। माना जाता है कि जब चोल राजा आक्रमण करके वापस लौट रहे थे तो उनसे ये खजाना कहीं खो गया और 700 साल बाद ढूंढने के बाद भी हमें ये खजाना आज तक नहीं मिल पाया था। लेकिन इंडोनेशिया में कुछ मछुआरों ने इस खजाने को खोज निकाला है। इस खजाने से जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट आभूषण और सोने से बनी मूर्तियां मछुआरों को प्राप्त हुई हैं। जो फेमस हमारे समुद्री खोजकर्ता हैं वो कह रहे हैं कि जो Sumatra का खजाना खो गया था उसकी।